PM मोधी ने BJP के अंदर नेताओं के रिटायर्मेंट का प्लैन बनाया था। इस प्लैन में 75 साल के बाद BJP के अंदर किसी भी नेता का राजनेतिक वनवास शुरू हो जाता था। पार्टी की तरफ से उसे किसी भी तरह के चुनाब में उमिद्वार नहीं बनाने की नीती तयार की गई थी। वो बात अलग है कि जैसे ही पीम मोदी 75 वर्ष के करीब पहुंचे इस नीती को भुला दिया गया। पीम कब रिटायर होंगे इसका जवाब किसी के पास नहीं है लेकिन पीम मोदी के करीबी माने जाने वाले उद्योग पती गौताम अडाने जरूर रिटायर हो रही हैं तो क्या है अडानी की रिटायर्मेंट का प्लान देखे रिपोर्ट राहूल गांधी लगातार दावा करते रहे हैं कि नरिंद्र मोदी की सरकार गौताम अडानी के लिए काम करती है आम जनिता कले कुछ नहीं करती पीम नरिंद्र मोदी इस समय 74 साल के हैं और राजनीती से रिटायर्मेंट लेने का उनका कोई प्लान नहीं है तो दूसरी तर कि रिटायर्मेंट के बाद वो अपने बेटे और भतीजों को ग्रूप की कमान सौप देंगे ब्ल्यू वर्ग को दिये एक इंटर्व्यू में गौताम अडानी ने कहा कि उनके चार उत्र अधिकारी बेटे करण और जीत के अलावा भतीजे प्रणव और सागर को कमान जबकि उनके चोटे बेटे जीत अडानी अडानी एरपोर्ट के डारेक्टर है प्रणव अडानी अडानी एंटर्पाइजिस के डारेक्टर है और सागर अडानी अडानी ग्रीन एनरजी के एक्जेक्यूटिव डारेक्टर है अडानी ग्रूप के पोर्टफोलियू की बात करें तो इसमें 10 लिस्टेट कंपनियां हैं जिसका टोटल मार्केट कैप करीब 21.3 करोड डोलर है ग्रुप का कारोबार इंफ्रस्ट्रक्चर पोर्ट्स शिपिंग सीमेंट सॉलार एनरजी सेक्टर समेत कई दूसरे सेक्टरों में फैला हुआ है डीवी लाइफ की हुआ है